नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि इस वक्त Maharashtra की सियासत में काफी ज्यादा हलचल मची हुई है। ईडी की लगातार कार्रवाई देखने के लिए मिल रही है और सिर्फ ईडी ही नहीं, आपको बता दें कि जितनी भी केंद्रीय एजेंसियां हैं वो इस वक्त Maharashtra और Mumbai में काफी ज्यादा एक्टिव नजर आ रही है। और इस एक महीने की अगर बात करें तो एक के बाद एक ताबड़तोड़ छापेमारी कहिए, प्रॉपर्टीज को निकाला कहिए, काली कमाई कहिए, हर चीज पर ये जो सेंट्रल एजेंसीज है उनकी निगाहें हैं। और ऐसे में आपको बता दें कि BMC के कमिश्नर इकबाल सिंह चहल को जो Income Tax डिपार्टमेंट है उन्होंने नोटिस जारी किया है, तो वहीं दूसरी तरफ जो है Pratap Sarnaik की प्रॉपर्टी ईडी द्वारा अटैच की गई है। तो साफ तौर पर जो मुश्किलें लगातार बढ़ रही है Maharashtra की सरकार की और साथ ही साथ Maharashtra सरकार से जुड़े हुए कई बड़े-बड़े नेता और मंत्री, विधायक और साथ ही कई सारे बड़े पोस्ट पर बैठे जो है ऑफिशियल्स की। अब ऐसे में ये पूरा मुद्दा क्या है, आखिर इकबाल सिंह चहल जो कि BMC के कमिश्नर हैं उन्हें किस बात को लेकर नोटिस जारी किया गया है, साथ ही साथ Pratap Sarnaik की प्रॉपर्टी ईडी ने क्यों अटैच की है, हम इसके बारे में आपको जरा विस्तार से बता देते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि आखिर Pratap Sarnaik की प्रॉपर्टी ईडी द्वारा अटैच की गई है, इसके पीछे का कारण क्या है। बता दें कि महाविकास अघाड़ी सरकार के मंत्रियों और नेताओं पर केंद्रीय जांच एजेंसियों की कार्रवाई लगातार हो रही है। पहले अनिल देशमुख, फिर Nawab Malik और अब शिवसेना के विधायक Pratap Sarnaik के जो है ईडी ने सरनाइक की 11 करोड़ 35 लाख की प्रॉपर्टी को जब्त कर लिया है और ये कार्रवाई एनएसईएल घोटाले मामले में की गई है। जब्त की गई संपत्ति में ठाणे शहर में मौजूदा दो फ्लैट और एक जमीन है। ये कार्रवाई मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत की गई है। साल 2013 में Mumbai पुलिस की ईओडब्ल्यू द्वारा दर्ज की गई एफआईआर संख्या 2016 की जांच जब ईडी ने शुरू की तो उसके बाद ये कार्रवाई जो है ईडी अपने तरफ से करती नजर आई है। कुछ दिन पहले ही ईडी ने Maharashtra के मुख्यमंत्री uddhav thackeray के साले श्रीधर पाटनकर के घर और अन्य ठिकानों पर छापेमारी की थी। इस कार्रवाई के बाद से ही महाविकास अघाड़ी के मंत्रियों में खलबली सी मची हुई है और ज्यादा ही लेकर पूरे मुद्दे को लेकर जो है जबरदस्त गुस्सा देखने के लिए मिल रहा है। वो लगातार uddhav thackeray से यह मांग कर रहे हैं जैसे को तैसा जवाब देना चाहिए। ऐसे में आशंका जताई जा रही है कि आने वाले दिनों में महाविकास अघाड़ी की सरकार और BJP के बीच टकराव बढ़ेगा। उससे पहले आप ईडी ने शिवसेना के ठाणे से विधायक Pratap Sarnaik पर शिकंजा कसते हुए उनकी करोड़ों रुपए की संपत्ति को जब्त कर लिया है। बता दें कि एनएसईएल घोटाले में पूछताछ के लिए Pratap Sarnaik को कई बार समन भेजे गए थे और उनके बेटे को भी ईडी ने पूछताछ की कोशिश की थी, लेकिन सरनाइक ने पहले भी ईडी से पूछताछ करने की कोशिश की गई थी। इसके बावजूद कई दस्तावेजों की जांच पड़ताल भी की गई, जिसके बाद उनके खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का मामला दर्ज किया गया। उसके बाद सरनाइक को कई समन भेजे गए, लेकिन वह ईडी के समक्ष हाजिर नहीं हुए, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद सरनाइक एक बार पूछताछ के लिए ईडी के समक्ष हाजिर हुए थे, जिसके बाद आज ईडी ने उन पर सीधी कार्रवाई की है। तो साफ तौर पर जो है ये मामला इस तरीके से देखने के लिए मिल रहा है और इनकी जो प्रॉपर्टीज है उसे अटैच किया है Pratap Sarnaik के। अब आपको बता दें कि इसे लेकर जो BJP के नेता हैं kirit somaiya, उनके तरफ से भी ट्वीट किया गया है। उन्होंने लिखा है, Pratap Sarnaik की तीन प्रॉपर्टी थाने की उसे ईडी ने अटैच किया है और वो अटैच किया गया है 5600 करोड़ के एनएसईएल घोटाले के मामले में। सार्वजनिक पार्टनर है आस्था बिल्डर सिफोन का, जो कि एनएसईएल स्कैम में 242 करोड़ रुपए के घोटाले का मामला आया था। उन्होंने कहा कि 22 करोड़ रुपए जो है सार्वजनिक कंपनीज को ट्रांसफर किए गए थे। क्रिमिनल एक्शन इनके खिलाफ यानी Pratap Sarnaik के खिलाफ एमएमआरडीए सिक्योरिटी और एनएसईएल स्कैम के तहत जो है लिया जाएगा। वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि BMC कमिश्नर जो है इकबाल चहल, इकबाल सिंह चहल भी अब इस वक्त income Tax डिपार्टमेंट की रडार पर है। Mumbai नगर निगम के स्थायी समिति के अध्यक्ष यशवंत जाधव के मामले की जांच आयकर विभाग लगातार कर रहा है और मालूम हो कि इसी मामले में अब आयकर विभाग ने इकबाल सिंह चहल को भी नोटिस जारी कर दिया है। बता दें 10 मार्च को पेश होने का जिक्र जो है उस नोटिस में किया गया है, जो कि सार्वजनिक किया गया है। भाजपा के कुछ नेताओं ने Mumbai नगर निगम की स्थायी समिति के अध्यक्ष यशवंत जाधव पर नगर निगम के टेंडर में भ्रष्टाचार का आरोप लगाया था। जाधव का आयकर विभाग फिलहाल मामले की जांच कर रहा है और समझा जा रहा है कि मामला 300 करोड़ रुपए के टेंडर से जुड़ा है। और इसी बीच जो है कुछ दिन पहले चहल को नोटिस आया था। आरोप है कि स्टैंडिंग कमेटी ने अप्रैल 2018 से मार्च 2022 के बीच जो है कई सारे ठेके दिए थे और इसके लिए कुछ प्रस्ताव भी जो है उसे भी पारित किए गए थे। आयकर विभाग ने सभी संबंधित दस्तावेजों के साथ नगर आयुक्त को बुलाया था और इसी के अलावा आयकर विभाग ने Mumbai नगर निगम के पिछले चार वर्षों में दिए गए सभी अनुबंधों को पारित प्रस्ताव की सूची के साथ आयुक्त को तलब करने के लिए दौड़ लगाई थी। बता दें कि एक तरह से ही जिसे जैसे इसको सार्वजनिक किया गया है, ये जो BMC के कमिश्नर है उनके मुंह पर करारा तमाचा है, क्योंकि इससे पहले जब मार्च चार को समित ठक्कर ने ट्वीट किया था कि Mumbai कमिश्नर इकबाल सिंह चहल को IT ने नोटिस भेजा है यशवंत जाधव मामले में, तो उनके खिलाफ मनपा ने एफआईआर जो है आ, किया था, उनके खिलाफ एफआईआर डाल दिया था और अब IT ने ये नोटिस को पब्लिश कर दिया है और इस नोटिस के पब्लिश करते ही इस बात साफ हो गई है कि Mumbai कमिश्नर जो है इकबाल सिंह चहल BMC के कमिश्नर को सच में नोटिस भेजा गया था और ये खुलासा होते ही ये उनके ऊपर एक करारा तमाचा है जो इस पूरे मामले को छुपाने की कोशिश कर रहे थे। तो साफ तौर पर आप देख सकते हैं एक के बाद एक घोटाले, एक के बाद एक घोटालों में बड़े बड़े नेता, अधिकारी, अफसर्स का नाम निकलकर सामने आ रहा है। सौ करोड़ का मनी लॉन्ड्रिंग मामला, कोविड सेंटर घोटाला, Nawab Malik से जुड़ा हुआ घोटा जो है घोटाला, साथ ही जो है 1993 बम ब्लास्ट से आरोपियों के साथ जमीन खरीदने का घोटाला, अब जो है uddhav thackeray के साले के लेकर भी जो निकल कर बात सामने आ रही है, वो भी एक कंपनी से जुड़ा हुआ मामला, उसमें भी घोटाला। अब ये एक नया घोटाला आ गया है। यानी साफ तौर पर इस वक्त जो Maharashtra के maha vikas aghadi की सरकार है, उनका नाम महा घोटालेबाज सरकार होना चाहिए, क्योंकि जितने घोटालों की लिस्ट इनके सरकार के लोग, मंत्री, विधायक, नेताओं के नाम से निकल कर आ रही है, शायद ही किसी सरकार में इतने ज़्यादा घोटाले कभी किए हो गए होंगे उनके कार्यकाल के दौरान। कार्यकाल में लोग काम करते हैं जनता के लिए, उनके लिए कुछ कार्यभार जो है करते हैं और इसे गिनवाते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर Maharashtra की सरकार की बात करें, Maharashtra के maha vikas aghadi की सरकार की बात करें, तो इनके पास लोगों के लिए उन्होंने क्या किया, Maharashtra के लोगों के लिए, उनकी जनता के लिए क्या किया, इसका तो मालूम नहीं, लेकिन कितने इन्होंने घोटाले किए हैं जिसके लिए आज अनिल देशमुख जो कि इस वक्त सिटिंग गृह मंत्री थे वो भी जेल की हवा खा रहे हैं, Nawab Malik वो भी जेल की हवा खा रहे हैं। अब खुद Maharashtra के मुख्यमंत्री के साले यानी uddhav thackeray के साले श्रीधर के ऊपर भी, श्रीधर पाटनकर के ऊपर भी मामला निकल कर सामने आया। तो ऐसे में एक के बाद एक ये जो है कॉम्पिटिशन चल रहा है, कौन कितनी जल्दी जेल में जाता है, कौन कितना बड़ा स्कैम करता है, कौन कितना ज़्यादा Maharashtra की जनता को लूट सकता है, कौन कितना बड़ा झूठ बोल सकता है। तो इस वक्त अगर Maharashtra की maha vikas aghadi सरकार की बात करें तो यहाँ पर ये कंपटीशन लगातार जारी है और इस कंपटीशन में जो भी जीत रहा है उसको इनाम के तौर पर जो है जेल भेजा जा रहा है और साफ तौर पर कार्रवाई भी देखने के लिए मिल रही है। जहाँ पर एक तरफ ये कहा जा रहा है कई सारे जो नेता मंत्री जो कि काफ़ी नाराज़ है ईडी और income tax department, सीबीआई, जो भी जितनी भी केंद्रीय एजेंसी उनकी कार्रवाई से काफ़ी परेशान और गुस्से में है। वो कहते रहते हैं कि इनकी तो इनके साथ BJP के साथ साठगांठ है, सारी चीज़ें वो आरोप लगाते रहते हैं, लेकिन सारे आरोप एक जगह, इनके तो घोटाले में इतने नाम आ रहे हैं, इनके पास लिस्ट की कमी पड़ जाएगी। और कहीं ना कहीं केंद्रीय एजेंसियां तभी किसी पर कार्रवाई करती है जब उनके पास इसे जुड़ा हुआ कोई ना कोई खुफिया जानकारी होती है, क्योंकि उन्हें भी पता है कि उनका एक रेपुटेशन है और इस रेपुटेशन को उन्हें बना के रखना है। वो ऐसे ही किसी के घर जाके छापेमारी नहीं कर सकते हैं, उनके पास उससे जुड़े हुए पुख्ता सबूत होने चाहिए, उसके बाद ही वहाँ पर जा सकते हैं। और यही कारण है कि आप जिस तरीके से ईडी, income tax department या यूँ कहिए कि सेंट्रल एजेंसी कार्रवाई कर रही है, उससे इस वक्त Maharashtra की सियासत में घमासान देखने के लिए मिल रहा है, हलचल सी मची हुई है, बौखलाहट भी देखने के लिए मिल रही है, नाराजगी भी देखने के लिए मिल रही है। तो ऐसे में हमने आपको ये पूरा मामला बताया कि किस तरीके से BMC के जो कमिश्नर है इकबाल सिंह चहल को IT द्वारा नोटिस जारी कर दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ हमने आपको ये भी बताया कि किस तरीके से अब एक और घोटाले में जो नाम निकलकर सामने आ रहा है और वो नाम कोई और नहीं Pratap Sarnaik का है और Pratap Sarnaik को की प्रॉपर्टीज को भी अब ईडी ने जब्त किया है। तो आपने ये पूरा मुद्दा जान लिया कि ये पूरा मुद्दा क्या है और इस पूरे मुद्दे पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं।